व्हाट्सअप गाइस, मानो तो फिर से आ गए हम रेड की वीडियो लेके और हम बात करने वाले भाई नया जो है हमारा गेम का अपकमिंग है, अभी जल्दी नहीं आएगा, कुछ चीज़ें हो सकती हैं धीरे धीरे करके आए, जैसे कि हमारा लाइव एरिना भी आने वाला है। तो गेम ने भाई डाली है अपनी वीडियो और उसके अंदर भाई देखना है हमें क्या क्या चीज़ है, what next in raid. तो भैया ये अपडेट दो महीने भी लगा सकता है, कुछ चीज़ें छः महीने बाद भी आ सकती हैं, पर ये सारी चीज़ें होपफुली इसी साल के अंदर ही आएंगी, कुछ में दिसंबर भी लग सकता है। तो देखते हैं क्या क्या चीज़ें हमारी आने वाली भाई गेम के अंदर। सबसे पहले भाई डंजन्स का मोड जो है लाइव एरिना आ रहा है और क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूवमेंट, मतलब कि गेम के अंदर जो है आपको कुछ चीज़ें दिक्कतें होती हैं और उनको आपके लिए आसान किया जा रहा है। तो ये सब चीज़ें हैं, साथ साथ नए चैंपियंस भी लॉन्च कर रहे हैं, पर वो तो चलो बात की बात हो रही है। आइए देखते हैं भाई और क्या क्या चीज़ आ रही है। डंजन के अंदर हार्ड मोड डाल दिया है, चलिए देखते हैं क्या होता है इसके अंदर। ओके, जैसे कि आपका डूम टावर के अंदर होता था और वैसा ही अब यहाँ पे होने लग गया है, क्योंकि अब बहुत सारे लोग, अब मोस्टली नए प्लेयर्स भी डंजन की स्पेसिफिक अगर आपके पास चैंपियंस हैं तो हार्ड सॉरी स्टेज 25 तक पहुंच जाते हैं। पहले स्टेज 20 था, अब स्टेज 25 हो गया, उसके अंदर लोगों के पास काफ़ी ज़्यादा आर्टिफैक्ट्स हो रहे हैं और अब उन्होंने हार्ड मोड डाल दिया। जैसे कि हमारे डूम टावर के अंदर दो मोड है, नॉर्मल और हार्ड। नॉर्मल आपके लिए, नॉर्मल लोगों के लिए, और हार्ड जो होगा I think बहुत ही ज़्यादा आखिरी एंड गेम टाइप के प्लेयर्स होगा। I think मेरे हिसाब से या तो जिनके पास बहुत ही बढ़िया बिल्ड है या गेम जैसे मैं लेवल हंड्रेड पे पहुंच चुका हूं, पर मेरे को भी नहीं लगता कि शायद मेरे लिए भी आसान हो सकता है। उन्होंने कुछ चेंजेस करे हैं बॉस के अंदर, देखते हैं क्या क्या है। ओके, यहाँ पे अगर मैं देख पा रहा हूँ तो सारी की सारी स्टेजेस स्टेज वन से ही ट्वेंटी पे शुरू हो रही है, आपकी एनर्जी लगेगी ट्वेंटी। ओके चलिए कोई बात नहीं, ये तो नॉर्मल है। आप देखेंगे स्टेज वन भी ट्वेंटी है। स्टेज इसका नाम है टेंटेड हेल रेजर और हर बॉस है, तीनों के तीनों बॉस चेंज हो रहे हैं। जहाँ तक हमारा ख्याल है स्पाइडर हो रहा है, आइस गोलम हो रहा है, फायर नाइट हो रहा है सॉरी, और ड्रैगन हो रहा है। तो चारों के चारों आपके जो बॉसेज हैं वो होने वाले हैं चेंज, और कुछ जो है उनका मैकेनिक्स कैसे आपको उनको मारना है वो सब जो है चेंज होने वाला है। बहुत ज़्यादा चेंज नहीं होंगे, पर देखते हैं क्या क्या चीज़ होंगी। मेरे को भी अभी मैंने ढंग से पूरी वीडियो देखी नहीं है।
New twists to old classics. That's not to say you'll have to change how you approach dungeons entirely. Old stages will remain the same, with these remix dungeons being accessible via Darkness has tainted them even further. They're tougher, stronger, More brutal than their regular counterparts.
Okay, देखते हैं क्या क्या बदलाव भाई इन्होंने करे हैं। सबसे पहले बात करते हैं जो हमारा है ड्रैगन की। यूजुअली ड्रैगन सबसे इजी डंजन्स के अंदर है, आपके पास स्पेसिफिक चैंपियन होने चाहिए या ना भी हो, थोड़ा आप देर से कर लेंगे तब भी आप ड्रैगन को कर लेंगे, क्योंकि ड्रैगन बहुत ज़्यादा हार्ड हिट नहीं करता, उसको मारना थोड़ा सा आसान होता है। अब इसके अंदर क्या क्या इसने चेंजेस करें देखते हैं।
This malevolent fiend to double down on horrific poison.
Okay, अब जो है डबल पॉइजन जो है लैंड करने लग रहा है, आप देख सकते हैं।
Fire skill will apply twice as many poison debuffs as its normal
और शुरू होते ही आप देख सकते हैं यहाँ पे इसके ऊपर ड्रैगन ने अपने ऊपर इंक्रीज अटैक लगा लिया, तो ऑब्वियसली अगर वो इंक्रीज अटैक लगा लेगा तो उसका डैमेज जो है आपका हो जाएगा डबल। तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है लोगों को करने के लिए, क्योंकि जब आप सीर को यूज़ करते हैं इस टीम के लिए तो सीर यूजुअली जो है एक वीक बिल्ड होती है, सबसे ज़्यादा उसकी एचपी लो होती है, और या फिर आपको कोई डैमेज डीलिंग चैंपियन होता है तो उसके अंदर आपके लिए डिसएडवांटेज हो सकती है कि भाई ड्रैगन जैसे ही आपको हिट करेगा, और यूजुअली जो हमारे डैमेज डीलिंग चैंपियंस होते हैं वो रेजिस्टेंस उनके ऊपर नहीं होती, तो पॉइजन से भी आप आसानी से नहीं बच पाएंगे। यहाँ जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे जो हैं मोस्टली सारे डैमेज डीलिंग चैंपियंस हैं, सबके ऊपर आप देख सकते हैं पॉइजन और वीकन वगैरह सब जो है इसने लगा लिया है।
Counterpart, Wall of Fire, and it beefs up Tainted Hellraiser with a 50% increased attack buff for good measure.
Okay.
The secret skill, Toxic Incineration, will activate all poison debuffs on
Okay, जैसे ही जो हमारी ड्रैगन की सीक्रेट स्किल होती है, जब वो अपनी एकदम से एब्जॉर्ब करके एकदम से आग छोड़ता है, वो अब जो है आपके जितने भी पॉइजन जो ड्रैगन ने लैंड करे हैं तो उन सबको भाई साहब एकदम से एक्टिवेट कर देगा। उससे क्या होगा कि भाई आपका जो है जो भी मेन डैमेज डीलर होगा वो मरने के बहुत ज़्यादा चांस है। तो I think उसके लिए आपको ब्लॉक बफ्स वगैरह या बफ रिमूवर चैंपियन की शायद ज़रूर हो सकती है। इसके अंदर हमारे कई सारे चैंपियंस यूज़फुल हो सकते हैं, जब वो आएगा तब उसके बारे में बात करेंगे।
Your champions at once. This caustic explosion
चलो भाई ये तो हमने देख लिया। नेक्स्ट जो हमारा बॉस है आइस गोलम का, और इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा मेजर चेंज किया है।
Tainted Crisis and decrease your team's turn meter by 30%.
Okay, हमारे जो है टर्न मीटर भी हमारे जो है डाउन करेगा आइस गोलम का बॉस, जो कि एक डिसएडवांटेज हो सकती है।
Also, he's now utterly immune to poisons. Makes
okay, तो यूजुअली पहले हम जो थे उसको आइस गोलम को या ड्रैगन को, ड्रैगन में नहीं है, आइस गोलम को हम करते थे पॉइजन लगा के डैमेज, और अब जो है आइस गोलम आप यहाँ देख सकते हैं पॉइजन लगाने वाले चैंपियंस हैं, पर आप देख सकते हैं इसके मिनियंस के ऊपर पॉइजन लगा है और बॉस के ऊपर पॉइजन नहीं लगा। तो पॉइजन से पूरा इम्यून है, तो आपको कुछ नया मैकेनिक्स यूज़ करना पड़ेगा। जो पॉइजन यूज़ कर रहे थे फ्रोजन बेंची और टूम लॉर्ड और बड़े सारे चैंपियंस हैं बैटल के जहर, अब वो सारे चैंपियन जो है वो फेल हो जाएंगे यहाँ पे।
Sense, seeing as he's literally made from ice. So, how do you defeat something made Melt it. HP burn is your friend here. It deals 10% more damage to Tainted Klaisus and destroys the max HP of his
Okay आप बॉस को अब एचपी बर्न से मार सकते हैं, ज़्यादा एचपी बर्न पे टेन परसेंट ज़्यादा डैमेज होगा। साथ ही साथ जैसे ही पॉइजन का डैमेज होगा, जो छोटे जो इनके मिनियंस हैं इनका जो है एनिमी मैक्स एचपी जो है लग जाएगा। उससे क्या होगा, इनकी एचपी काफ़ी ज़्यादा होती है, इनको मारना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। तो अब इनकी जैसी ही एचपी ब्लॉक हो जाएगी तो आप जो है मिनियंस को जल्दी मार पाएंगे। जैसे ही आप मिनियंस को मारेंगे आप जो है फिर बॉस को जल्दी से डैमेज कर पाएंगे।
Minions, making it easier to put them back into the ground whenever they get dragged back into the fight. Needless to say, some teams that used to shine in this dungeon will be getting the cold shoulder from Tainted Klaisus instead. Be prepared to change your teams accordingly.
Okay चलो नेक्स्ट बॉक्स जो है हमारा फायर नाइट कैसल है। इसके अंदर भी काफ़ी मेजर चेंज किया है।
Just wait until you see it now. It goes from needing 12 hits to break in stage 25 on normal mode to needing 21 hits.
Okay, तो ये इन्होंने भाई बहुत मेजर चेंज है। और भाई यूजुअली आपको ट्वेंटी सॉरी ट्वेल्व बारह आपको टर्न करनी पड़ती थी, आप दो तीन चैम्पियन ले लेते थे और बारह जो है टर्न लाना काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाता था। अब जो है ये बहुत मुश्किल हो रहा है क्योंकि twenty one turns I fire knight castle पे भाई साहब आपको शायद काफ़ी ज़्यादा फास्ट चैम्पियंस की ज़रूरत पड़ेगी, may be turn meter booster की भी ज़रूरत पड़ेगी ताकि जल्दी से आपके जो है एल की टर्न आए और जल्दी से आप जो है इसका यूज़ कर पाए। तो मैं देख पा रहा हूँ इसके अंदर कुछ चैंपियंस आपको काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज, जैसे कि आप रख सकते हैं दो एलोर रख सकते हैं, साथ ही साथ आप रख सकते हैं रोंडा जो कि एक बारी में चार हिट करती है, एचपी लो हो तो चार हिट या तीन हिट करती है। तो ये चैंपियंस आपके एडवांटेज यहाँ पे हो सकते हैं।
Stage 10 of hard mode, and that's not even your biggest worry. Attacking Tainted Fyro's shield will destroy your champion's max HP.
Okay, जैसे ही आप इसकी शील्ड जब जब तक इसकी जो है ये टर्न्स डाउन नहीं होती, जब भी आप इसको अटैक करेंगे तो ये आपका जो है वन परसेंट जो है मैक्स एचपी को रिकवर कर को डैमेज करेगा। ये भी आपके लिए एडवांटेज हो सकती है क्योंकि जितनी देर तक आपकी बैटल चलेगी आप जो है आपकी एचपी लो होती रहेगी और आपके लिए जो हो सकता है नुकसान।
By 1%. Need more HP destruction?
Okay.
Meaning whatever
Corruption shield destroy damage deal okay चलो ठीक है।
You'll need to find a way to counter this, or else Tainted Fyro will be carving through your champions like a hot knife through butter. Oh, and he's immune to turn meter.
Okay, main जो चीज़ होती थी आइज फायर नाइट कैसल पे कि आपके पास बस बॉस की शील्ड उतार दो और आपको बस टर्न मीटर के चैंपियन चाहिए। यूजुअली लोग एक एलोर से ही काम आपका चल जाता था अगर आपकी बहुत अच्छी बिल्ड हो तो, पर अब ऐसा नहीं है भाई, इम्यून हो गया है टर्न मीटर से भाई कुछ भी आप यूज़ नहीं कर सकते। कोल्ड हार्ट हो गई, एलोर हो गई, और भी बहुत चैंपियंस हैं जैसे कि टूम लॉर्ड करता है टर्न मीटर डाउन, वो सारे चैंपियन जो हो गए हैं वेस्ट। तो यहाँ पे आपके लिए नुकसान हो सकता है, मेजर जो है डैमेज आप कर पाए। तो इससे क्या होगा कि वो बहुत जो है टर्न मीटर से नहीं इम्यून होगा, पर एनिमी मैक्स एचपी का डैमेज आप कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कोल्ड हार्ट ने डैमेज किया और एनिमी मैक्स एचपी का डैमेज अभी भी यहाँ पे है, कैप है जितना आप टेन परसेंट कर पाएंगे।
All hope is not lost. Turns out Tainted Fyro just needs to chill out. Okay, using freeze may not literally freeze him, but it will cause him to lose 15% of his turn meter per freeze debuff.
Okay, अब जो है फ्रीज आप यहाँ पे यूज, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा फायर का चैंपियन है और फायर को ब्रेक करती है बर्फ़ या ठंडी चीज़ें। तो भैया आप अपने फ्री चैंपियन यहाँ पे लगा सकते हैं और उसका पंद्रह परसेंट जो है टर्न मीटर डाउन हो सकता है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे किसी ने, जैसे कि इनकी टीम है तो दो चैंपियन है, यकाल जिसको कोई भी यूज़ नहीं करता था और शेरमिनी है I think जो फ्री चैंपियन है, ये आपके यहाँ पे काम आएंगे। साथ साथ आप निंजा को भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि निंजा जो है सबको फ्री मिला है, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज होगा। तो आप फ्री चैंपियन लीजिए, तब जाके टर्न मीटर आप डाउन चैंपियन यूज़ कर सकते हैं। ओके, अब हमारा नया बैक्स आता है जो कि है spider.
And her endless brood of spiderlings. The changes to her dungeon should send shivers down your spine.
Okay.
Is immune to turn meter reduction and HP burn. We're not kidding. In fact, if you've got HP burn on her spiderlings,
Okay, अब ये जो है फिर से ये ड्रामा कर रहा है कि भाई स्पाइडर आपकी एचपी बर्न और टर्न मीटर से इम्यून है, तो फिर भी आप जो है अपनी कोल्ड हार्ट यूज़ करते हैं, काम आएगा, डैमेज करेगी पर आपका टर्न मीटर डाउन नहीं होगा। साथ ही साथ जैसे कि डूम टावर के बॉसेस के अंदर हमारी स्पाइडर वाला जो है बॉस है, जैसे ही आप उसके स्पाइडर लिंक्स काउंटर अटैक करते हैं आप उसकी एचपी जो है हील होती है। साथ साथ जो है इसी के अंदर ऐसा है, जैसे ही आप अपने इसके ऊपर एचपी लर्न कराएंगे तो क्या होगा भाई, आपकी स्पाइडर जो है आप देखेंगे वो हील करने लग जाएगी। तो इससे क्या होगा कि उसकी एचपी बढ़ जाएगी, आप उसको आसानी से नहीं मार पाएंगे। और spider lings are immune to freeze, ये जो स्पाइडर लिंग्स हैं इनको आप फ्रीज नहीं कर सकते, तो आपका फिर वो स्टन स्लीप टाइप चैंपियंस आपको यूज़ करने पड़ेंगे, वो आपके लिए यहाँ पे एडवांटेज दे सकते हैं।
However, where one door closes, another one opens. Each time a spiderling dies, Stabag loses.
Okay, अब इसके अंदर उल्टा हिसाब है। पहले आपको स्पाइडर लिंक्स की कोई चिंता नहीं होती थी, वो मरे ना मरे भाड़ में जाए। अब इसके अंदर आपको जैसे ही आपके स्पाइडर लिंक्स मरेंगे, पर स्पाइडर लिंक आपको जो है डैमेज जो है वो लगेगा। जैसे कि यहाँ पे I think दस या बारह स्पाइडर लिंक्स लैंड होते हैं, जैसे ही वो सारे के सारे मरेंगे, आपके पास कोई स्ट्रॉन्ग डैमेज डीलिंग चैंपियन हो सकता है, एक यूज़ करिए या दो यूज़ करिए, तो आपकी जो है स्पाइडर का डैमेज जो है आप सबसे जल्दी उसको इस तरीके से ही मार सकते हो। तो ये थोड़ा I think शायद आसान हो सकता है। आप मेन डैमेज डीलिंग चैंपियन लीजिए, साथ साथ वीकन डिक्रीज डिफेंस लगाइए, तो होपफुली स्पाइडर जो है आप आसानी से मार पाएंगे।
Her entire clutch to Kingdom Come is now Strategy.
Okay.
Another saving grace is that hard mode spiderlings aren't any tougher than they are on stage 25 of
अब आप यहाँ देख सकते हैं आर्टिफैक्ट्स के अंदर यूजुअली आपको फाइव सिक्स स्टार के आर्टिफैक्ट्स सबके अंदर मिलेंगे। और जैसे कि आप सबसे आखिरी वाली स्टेज पे जाना शुरू करेंगे और आपका जो है वो उसी हिसाब से मेरे ख्याल से वो परसेंटेज भी पता नहीं है कि कितने परसेंट लेजेंडरी मिलेगा। जितनी आप आगे की स्टेज पे जाएँगे उतनी ज़्यादा आपको लेजेंडरी सिक्स स्टार या फाइव स्टार मिलने का आपको चांस ज़्यादा बढ़ जाएगा। और यहाँ तक मैं देख पा रहा हूँ ओनली अभी टेन स्टेजेस ही हैं एक से लेके दस स्टेज तक। तो यहाँ पे स्टेज ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव तक अभी तो नहीं आया, वो लोग गेम को चेक करेंगे कितने आसानी से लोग मार पा रहे हैं या नहीं। धीरे धीरे फिर ये अपडेट में आएगा कि स्टेज फिफ्टीन आएंगी, फिर ट्वेंटी आएगी, फिर शायद ट्वेंटी फाइव भी आएगी, पर उसको दो तीन साल लग सकते हैं। ओके, लास्ट जो हमारा बॉस अभी आया है हार्ड मोड रिवॉर्ड्स। जैसे कि हमने देखा है कि आपको क्लैन वर्सेस क्लैन में ज़्यादा पॉइंट्स मिलेंगे, साथ साथ जो है आपके आर्टिफैक्ट्स जो है आपको हायर रेटिंग के मिलेंगे। अब ये नहीं कि आपको रेयर मिलेगा, आपको लेजेंडरी मिलने के चांस ज़्यादा होंगे जो कि सिक्स स्टार होगा। नॉर्मल डंजन के अंदर बहुत ही लो चांसेस है। तो ये एडवांटेज आपको हो सकती है कि भाई अपना सर का भाई आपको क्यों करनी है, अगर आपको बेटर आर्टिफैक्ट चाहिए तो आपके लिए थोड़ी सी वो वर्थ ज़्यादा है। ओके, मिथिकल आर्टिफैक्ट्स जो है आपको मिलते थे आ, हमारे हाइड्रा बॉस के अंदर। I think यहाँ पे नहीं होना चाहिए था क्योंकि लोग फिर हाइड्रा को वैसे ही बच्चे कुछ नहीं कर रहे थे, अब और भी ज़्यादा नहीं करेंगे क्योंकि मिथिकल आर्टिफैक्ट्स के चक्कर में ही लोग अपने हाइड्रा को कर रहे थे। साथ साथ जो है मिथराला जब आपको मिल जाती है फ्रेगमेंट से जो आपको मिलती है हार्ड, उसको क्या कहते हैं हाइड्रा बॉस से, तब जो है आपके लिए वो <laughs> जो फिर बिल्कुल ही बेकार हो जाएगा। I don't think, और यूजुअली आपको हफ्ते में काफ़ी सारे आर्टिफैक्ट्स मिल जाते हैं। I don't think कि यहाँ पे आपको मिथिकल आर्टिफैक्ट्स देने चाहिए इनको, पर चले कोई बात नहीं। चलो ठीक है, हाँ समझ गए समझ गए। और देखते हैं भाई क्या है।
Challenges, we all know that the best thing in life is to crush your enemies, climb the ranks of the arena, and become the best in the world. But until now, you can only test your strength against AI-controlled defense teams, and we know you all dreamed of more than that. You want to go head-to-head with other players to feel as cunning as you
अब जो मेन बात हो रही भाई हमारी लाइव एरिना की हो रही है कि आप लाइव एरिना कर सकते हैं। इसके लिए आपको होना चाहिए लेवल 50, जो I don't think कि एक दो दो महीने में तीन महीने के अंदर ही आप लेवल 50 हो जाते हैं, तो I don't think कि लोगों को ज़्यादा दिक्कत होने वाली है।
We can't wait to see how Raid's PvP scene will evolve after the feature goes We won't go into too much detail today, so consider this an appetizer before a full feature preview video later this year.
okay.
Live Arena will be available to all
तो अलग से इन्होंने एक स्लॉट बना रखा है, जैसे क्लासिक एरिना, टैग एरिना, जिसको कोई भी नहीं पूछता। आ, तो लाइव एरिना का हमारा अलग से मोड है।
50 and above. You can queue up for Battles several times a day on a set schedule.
Okay okay, चार टाइम आप दिन में इसको कर सकते हैं। I think अभी नया नया कॉन्सेप्ट है तो ज़्यादा टाइम, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जैसे कि मैंने बहुत टाइम पहले गेम खेली थी क्लैश ऑफ क्लैंस, उसके अंदर क्या होता था भाई वो वेटिंग ही करता रह जाता था और आप कभी-कभी आपको कुछ काफ़ी देर लग जाती थी अपने ओपोनेंट की वेट करने के लिए। इसके अंदर ऐसा नहीं है, इसके अंदर आपका शेड्यूल टाइम होगा। सपोज कि आपने दो बजे का टाइम लगा दिया, भाई दो बजे मेरे को अपना करना है, और तभी आपको जो है एनिमीज़ मिलेंगे जिनसे आप लाइव लड़ेंगे, क्योंकि असली में लोग होते हैं तो आपको जो है बैटल आपके लिए डिफरेंट हो सकती है।
A necessary measure to avoid long wait times in a PvP-focused game like Raid. Once you've queued up, you'll be added to the matchmaking pool, and you'll get matched up against an opponent as soon as possible. After pairing up with an opponent, Battle of Wits begins.
Okay, ये इंटरेस्टिंग चीज़ है, अभी बात बात करते हैं इसके बारे में।
Both players will pick their champions one.
Okay, यहाँ पे आप देख सकते हैं पांच चैंपियन आप पर ऐसा नहीं है भाई, पांच चैंपियन की एरिना यहाँ पे नहीं है। आपके यहाँ पे पांच चैंपियन तो आपने कोई अपने चूज कर लिए।
Player will then get to ban a single
okay, जैसे कि आपने पांच चैंपियन अपने बेस्ट चूज कर लिए जो आपको बैटल के हिसाब से चाहिए, तो आपका एनिमी, आप अपने एनिमी का कोई भी चैंपियन बैन कर सकते हैं। सपोज कि जैसे कि इसने जैसे कि यहाँ पे दिखा रहे हैं कि मेरे को डचेस नहीं चाहिए, मैं डचेस के खिलाफ नहीं लड़ना चाहता, तो क्या होगा कि भाई यहाँ पे वो डचेस जो है बैन हो जाएगी। अब यही एनिमी भी सामने ओपोनेंट वाला भी हमारा कोई भी चैंपियन बैन कर दो, बोले कि भाई हेजीमॉन बैन कर दो या मशाल बैन कर दो, क्योंकि वो ट्रू फियर लगाता है जिससे आपकी बैटल सबसे ज़्यादा ख़राब हो जाती है, तो आप जो है मशाल को बैन कर सकते हैं और आपका जो है अपोनेंट भी आपको कोई तो एक दूसरे की आप एक चैंपियन को ब्लॉक कर सकते हैं। खेली आपकी चार लोगों से ही जाएगी battle.
enemy champion for the fight and choose their team leader. No doubt some of you more devious players
Okay, team leader भी आप चूज कर सकते हैं इसके अंदर अपना जो है।
will come up with plenty of mind games for this. Oh, and one thing to mention, you won't be able to use duplicate champions.
Okay, यहाँ पे अपना डुप्लीकेट चैंपियन आप नहीं यूज कर सकते। जी हाँ, अगर आपके पास दो रोटोज हैं, दो डचेस हैं या कोई भी चैंपियन दो हैं अपनी लाइव एरिना के अंदर, एटलीस्ट अभी तो जब तक नया अपडेट आएगा तब तक आप जो है अपना डुप्लीकेट चैंपियन नहीं यूज़ कर सकते, कि दो कोई भी चैंपियन नहीं यूज़ कर सकते, आपका एनिमी भी दो चैंपियन यूज़ नहीं कर पाएगा।
In the higher live arena team.
पर आप सेम चैंपियन यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास डचेस है तो सामने वाले के पास डचेस हो, ऐसा हो सकता है, पर दो डचेस एक टीम में नहीं होंगी।
Once the teams have been drafted, the battle begins. It won't be all that different as far as core mechanics. Phases in battle will have an overall time speeded result.
Okay, तीस मिनट यहाँ पे दिखाएगा। अभी जब बात करते हैं आप यहाँ पे देखेंगे हमें रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं, यहाँ पे ट्वेंटी रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं, इनका भी आपको एडवांटेज अभी बताएंगे।
On top of the sheer offense, New artifacts, a new addition to the Great Hall.
Okay Okay great hall में भी आपको एडवांटेज अगर आपका ग्रेट हॉल जो है ख़त्म हो गया है मोस्टली जैसे कि मेरा ख़त्म हो चुका है तो यहाँ पे आपको है एडवांस जो है अपग्रेड्स मिलेंगे जो आपको खाली लाइव एरिना करके ही मिलेंगे। तो कई लोग अगर लाइव एरिना को छोड़ना चाहते हैं, नहीं भाई कौन करेगा इसको, तो I think ये उस चीज़ को आपको पकड़ के रखेगी कि भाई आप यहाँ पे ये चीज़ करिए। और आप ये सब आपको दिखाओ अपने I think ice गोलम के अंदर आपके लिए एडवांटेज हो सकती है। ये सब चीज़ें भी आएंगी, कैसे आएंगी, 80 आप जो है ग्रैब कर सकते हैं। Let's see कितना कहाँ पे क्या मिलता है।
And other rewards to look forward to. But we'll talk about
I think अगर आप इन चीज़ों को अपग्रेड करेंगे तो ये जो स्टैट्स हैं खाली उसी जगह पे ही लागू होंगे। सपोज कि मैंने हाइड्रा के लिए कर लिया, आ, मुझे जो भी है स्पीड चाहिए, कुछ चाहिए, तो वो जो है खाली हाइड्रा में ही चलेगा जब तक लेवल 2 है, लेवल 4 है, लेवल 10 तक। वो जो है स्टैट्स हमारे चैंपियंस के खाली हाइड्रा में ही होंगे, उस स्पाइडर में यूज़ नहीं होंगे, ना किसी ड्रैगन में होंगे, ना किसी और जगह पे होंगे। जिस डंजन, जिस स्टेज को आप चूज़ करेंगे उसी जगह पे ही आपके स्टैट जो है अपग्रेड होंगे आपके चैंपियन के। ये लोगों को कन्फ्यूजन हो सकता है, पर धीरे धीरे आपको समझ आ जाएगा।
about all that later. Those
तो यहाँ देख सकते हैं रिवॉर्ड्स के अपग्रेड पॉइंट आप देख सकते हैं। जैसे कि हमने अभी बैटल करी थी, वहाँ पे दिखा रहा था एक बैटल करने से आपको 20 मिलते हैं। I think जितनी ऊपर आप स्टेजेस पे जाएंगे, गोल्ड या जो भी प्लेटिनम लेवल होगा, आपको ज़्यादा रिवॉर्ड्स मिलेंगे। तो यहाँ देख सकते हैं जैसे कि हमारा ग्रेट हॉल के अंदर था ब्रॉन्ज, सिल्वर एंड गोल्ड। तो इस तरीके से आपको अपग्रेड अपनी कर सकते हैं। होपफुली ये करना शायद थोड़ा इजी हो, क्योंकि नॉर्मल ग्रेट हॉल को अपग्रेड करने में आपको एटलीस्ट 2 साल तो लग ही जाते हैं। मुझे भी ऑलमोस्ट 2 साल लगे थे करने में। तो I think इसको शायद थोड़ा सा आप जल्दी कर पाएंगे, वरना जो है मोस्टली ये जो चीज़ें हैं ना, ये एंड गेम प्लेयर्स के लिए कि भाई आपको और बढ़िया स्टैट्स चाहिए, आपको और बढ़िया अपने चैंपियंस बनाने हैं, और बढ़िया आप एरिना के अंदर अपने एडवांटेज चाहते हैं, तो आपका फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है।
Two main features we'll be working on in the near future, but we also have some significant quality of life updates coming too. First of all, we're going to make separate multi-battle settings for various game modes and even for some individual dungeons. This should make it even easier to customize your farming
okay, multi battles में कुछ चेंजेस करें, अभी हम देखेंगे क्या चेंजेस हैं।
run into any trouble during your artifact hunts. We are also expanding your artifact selling options in multi-battle mode. Right now, you can only
तो आर्टिफैक्ट्स बेचते हैं आप खाली अभी 1 स्टार 2 स्टार, जैसे कि अब मैंने आज अब मैंने ऐड करें कि भाई मुझे कोई भी 5 स्टार आर्टिफैक्ट नहीं चाहिए। मैंने अब कल से ही शुरू करा है क्योंकि अब मेरे को 5 स्टार आर्टिफैक्ट का कोई वैल्यू नहीं होती। पर अब जो है आप और अच्छे तरीके से कर सकते हैं, जैसे कि आप यहाँ देखें,
But we're changing it
ये काफ़ी टाइम पहले चीज़ें आ जानी चाहिए थी। बहुत लोग इससे परेशान हैं भाई, बहुत ज़्यादा, और अब लोगों का टाइम बच सकता है।
artifacts you want to
तो ये देखिए यहाँ पे आपका जो है, अब जो है अपने आप चेक कर सकते हैं कि भाई rare champion sorry rare artefact सारे सेल हो जाएं, सिक्स स्टार रेयर हो तो भी वो सेल हो जाए, या लेजेंडरी हो तो भी सेल हो जाए। अब अब मुझे लाइफ आर्टिफैक्ट्स नहीं चाहिए, मुझे डिफेंस के नहीं चाहिए, मुझे जैसे कि खाली एंड गेम यूज़ होते हैं, रिफ्लेक्स यूज़ होता है, क्रिटिकल रेट या I think mostly reflex he use होता है, और बस यही चाहिए। तो बाकी सारे आर्टिफैक्ट जो है सेल हो जाए। साथ साथ वेपन मुझे नहीं चाहिए, मुझे हेलमेट नहीं चाहिए, तो वो ऑटोमेटिकली सेल का ऑप्शन आ जाएगा। आप जैसे ही बैटल करेंगे आपको ज़्यादा मेहनत छांटने नहीं पड़ेंगे। बैटल ख़त्म होने के बाद ऑटोमेटिकली सारे जो आपको आर्टिफैक्ट चाहिए वो ही आपको मिलेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे अब जो है यहाँ पे आप देखेंगे तो हमारे चल रहे हैं, मुझे खाली फ्लैट अटैक सेल कर दो। जो फ्लैट हम वो मोस्टली कोई भी फ्लैट आर्टिफैक्ट्स को यूज़ नहीं करता, तो फ्लैट आर्टिफैक्ट्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेल हो जाए। मुझे चाहिए भाई खाली क्रिटिकल डैमेज का ही ग्लव्स चाहिए मुझे, और कुछ नहीं चाहिए गेम के अंदर। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। I think ये बहुत ही ज़्यादा मेजर चेंज होगा गेम के अंदर। I think best upgrades के अंदर, बेस्ट अपडेट के अंदर ये हमारी जो है चीज़ आएगी।
Rarity, type, set, specific substats, or any not smoothly. We're also
okay okay, ये आप कर सकते हैं अब अपने नॉर्मल आर्टिफैक्ट्स के अंदर ही। ये भी काफ़ी दिक्कत होती थी, जैसे कि अब मैं गेम के अंदर काफ़ी आगे पहुंच चुका हूं और मोस्टली मेरे आर्टिफैक्ट जो होते हैं लेवल ट्वेल्व या मोस्टली सारे के सारे सिक्सटीन होते हैं। तो भैया मेरे को सर्च करने की भाई खाली लेवल सिक्सटीन के आर्टिफैक्ट्स ही सर्च करूं। पहले इसके अंदर ऐसा नहीं था, पहले खाली था कि आप शुरू शुरू में तो आप कुछ भी सर्च नहीं कर पाते थे। अब बीच में उन्होंने रेयरिटी ऐड कर दी कि खाली रेयरिटी आप वाले सेट कर सकते हैं। अब जो है अपने सारे स्टैट्स, अपनी रेयरिटी सब जो है इस तरीके से आप सॉर्ट कर सकते हैं, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा एडवांटेज है। साथ ही साथ जो आपकी जो है फ्रेगमेंट वाला एरिया था, जो चैंपियन आपने क्लेम कर लिया है, जिनके ज़ीरो आपके पास फ्रेगमेंट है, I think <coughs> वो सारे के सारे जो है आपके हाइड हो जाएंगे। ये भी काफ़ी अच्छी चीज़ है क्योंकि आप स्क्रॉल करते रहते हैं, करते रहते हैं, करते रहते हैं और भैया अपना चैंपियन ढूंढना होता है, भाई कोई नया चैंपियन आया है जिसके फ्रेगमेंट ढूंढने, कितने फ्रेगमेंट्स है मेरे पास, वो आपको अब नहीं मिलेंगे, अब वो अपने आप जो है वो गायब हो जाएंगे।
Fun to sort out the chaos that is the frag list, unless you've got at least one of their fragments. It's a small enough change, but it'll make navigating fragment summons much easier.
Okay okay, तो ये था हमारा चैंपियन। कुछ नए चैंपियन जो हैं वो इन्होंने निकाले हैं, जैसे कि बारबेरियंस, नए नए फैक्शन का होगा, सिल्वन वॉचेस का। I think ये अच्छी खासी जो है बहुत बढ़िया अपडेट आने वाला है। I think कुछ चीज़ें जल्दी आ जाएंगी। मेरे ख्याल से लाइव एरिना जो है सबसे ज़्यादा लेट आएगा हमारा। बाकी देखते हैं कब आता है। कोई भी आपको कन्फ्यूजन हो आप मुझे Discord पे ऐड कर सकते हैं। साथ ही साथ भाई कमेंट में मैसेज करो, वीडियो पसंद आए तो भाई प्लीज़ Subscribe करो। और भाई अभी के लिए इतना ही, thank you.